नमस्कार दोस्तों, Kanhaji Blogs में आप सभी का स्वागत है। आज हम पहुंच गए हैं श्री श्री 108 करुणामयी kali mandir में, जिसे भक्तजन lake kalibari के नाम से भी जानते हैं। नियमित दिन हो या उत्सव, lake kalibari हमेशा भक्तों से भरी रहती है। शहर के सभी कालीबाड़ियों में से यह शायद सबसे छोटी है, लेकिन जो इलाज किया जाता है वह भी बहुत व्यक्तिगत है। मंदिर में लंबी लाइन लगी रहती है वहाँ के गुरुदेव निताई चंद्र बसु से मिलने के लिए। इसके बारे में हम वीडियो के अंत में बात करेंगे। Lake kalibari पहुँचने का जो सबसे पास का निकट का मेट्रो स्टेशन है वह है कालीघाट मेट्रो स्टेशन। हावड़ा से जाने के लिए हावड़ा स्टेशन से lake kalibari जाते हुए बहुत सारे बसेस हैं जो करुणामयी आपको लेकर जाते हैं और वहाँ से मंदिर वॉकिंग डिस्टेंस पे है। Lake kalibari एक प्रसिद्ध kali mandir है जो Southern Ave में स्थित है। यह मंदिर पीठासीन देवता करुणामयी के नाम पर दिया गया है। मूल रूप से मंदिर का प्रबंधन श्री श्री करुणामयी kali माता ट्रस्ट द्वारा किया जाता है। लगभग 60 साल पहले गुरुदेव श्री श्री हरिपद चक्रवर्ती द्वारा यह मंदिर स्थापित किया गया था। kalibari झील के पीछे का इतिहास बेहद दिलचस्प है। गुरुदेव श्री श्री हरिपद चक्रवर्ती माँ kali के परम भक्त थे और बचपन से ही माँ kali की पूजा कालीघाट मंदिर में किया करते थे। अपने जीवन के कुछ ही वर्ष बाद ही उन्हें यह एहसास हो चुका था कि उनके जीवन का उद्देश्य आध्यात्मिक प्रगति है। सांसारिक जीवन को त्याग कर गुरुदेव साधना के लिए हिमालय पर गए और वहाँ एक श्रेष्ठ गुरु से गुरु दीक्षा प्राप्त किया और तंत्र क्रिया में उत्तीर्ण हुए। आदेश प्राप्ति के बाद फिर Kolkata लौट आए। ऐसा कहा जाता है कि गुरुदेव की फूस की कुटिया में माँ kali एक चमत्कारी चमक में प्रकट हुई। तत्पश्चात गुरुदेव का मन और आत्मा दिव्य प्रकाश में खिल उठा। माँ की तीन रात्रि उन्हें स्वप्न आदेश हुए कि उनकी करुणामय स्वरूप की मूर्ति प्रतिष्ठित कर पूजा की जाए, लेकिन सन्यासी होने के कारण और धन मुद्रा के अभाव में गुरुदेव कुछ भी करने में असमर्थ महसूस कर रहे थे। फिर माँ ने ही उन्हें स्वप्न में आदेश दिया कि तुम बस मूर्ति प्रतिष्ठित करो और मेरी पूजा करो, बाकी के इंतज़ाम की चिंता तुम्हें नहीं करनी पड़ेगी, उसके लिए सारा इंतज़ाम मैं खुद स्वयं करूँगी।
और ऐसा ही हुआ। जब भी किसी भी चीज़ की आवश्यकता पड़ती मंदिर निर्माण के लिए, कोई न कोई भक्त माँ द्वारा पहुँच ही जाता उस आवश्यक वस्तु के साथ। फिर क्या था, गुरुदेव की ख्याति दूर दूर तक पहुँचने लगी और मानव जाति की भलाई और मुक्ति के लिए गुरुदेव तंत्र क्रिया करने के लिए पांच खोपड़ियों की सीट का उन्होंने निर्माण किया और माँ काली की पूजा करने लगे। माँ काली के लिए उनकी भक्ति उल्लेखनीय थी और उनका पूरा जीवन उन्होंने मानव कल्याण के लिए अर्पण कर दिया। उनके सब प्रमुख शिष्यों में श्री श्री निताई चंद्र बसु उनके अति प्रिय रहे। उन्होंने हरिपद गुरुदेव की सेवा में पंद्रह साल बिताए और पद्मश्री अच्युत कनविणे की मदद से एक निश्चित मंदिर योजना बनाने के लिए अपने सर्वोत्तम स्रोतों का उपयोग किया। बड़ा और भव्य मंदिर अभी भी निर्माणाधीन है। मंदिर सुबह रोज़ाना छः बजे खुल जाती है और दोपहर साढ़े बारह बजे तक खुली रहती है और फिर दोपहर को साढ़े तीन बजे से खुलती है और साढ़े नौ बजे रात तक खुली रहती है। सिर्फ मंगलवार और शनिवार को दोपहर एक बजे तक और रात्रि को दस बजे तक पूजा होती है मंदिर में। मंदिर के प्रधान निताई चंद्र बसु गुरुदेव आज भी मानव कल्याण के लिए बिना मूल्य के ही सेवा देते हैं और उनके जटिल से जटिल समस्याओं का समाधान करते हैं। उनसे मिलने के लिए लोगों की भीड़ लग जाती है रविवार और बृहस्पतिवार को। दोपहर तीन बजे से लाइन लगती है और गुरुदेव तक पहुंचकर वे अपने समस्याओं का निदान पाने के लिए गुरुदेव से बातें करते हैं। तो आप भी जब भी माँ के दर्शनों को जाएं, माँ से ज़रूर प्रार्थना करें और फिर देखिए माँ का चमत्कार।
अभी पर्दा दे दिया गया है क्योंकि माँ को साड़ी पहनाया जा रहा है। यहाँ पर ये जो मंदिर है बहुत जागृत मंदिर है, दूर दूर से लोग आते हैं दर्शन के लिए।